आडी शर्मा solutions देख रहे है class 11 chapter 15 linear in equation exercise 15.6 अब कई additions में ये 15.5 ही है solve the following system of linear equations graphically अब इनको graphically solve करना है ये जो linear equations है जैसे ये दो आपको दी हुई है साथ में एक condition है x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 इसका सिधा मतलब है कि ये first quadrant की बात हो रही है solution first quadrant में आएगा जब भी हमारी equations आती है सबसे पहले हम इनको equate करते हैं जैसे ये 2x plus 3y less than equal to है तो इसको equal to 6 कर दीजे यसे ये है 3x plus 2y less than equal to 6 है तो इसको आप equal to 6 कर दीजे यहाँ पर आप x 0 रखिए देखिए y क्या आता है x 0 रखेंगे तो y कितना आएगा 6 by 3 आने की 2 इसी तरीके से y को 0 रखेंगे तो x कितना आएगा 6 by 2 3 x आएगा आपका 3 यहाँ पर देखिए x को 0 रखिए y आपका आएगा 6 by 2 3 y को 0 रखिए x आएगा 2 तो अब हमारे पास points मिल गए 0 2 3 0 दो points मिल गए एक line बना दी जैसे 0 2 और 3 0 तो आपके पास पहला है x 0 y 2 x 0 y 2 मतलब यह आपका 0 2 है और 3 0 मतलब x 3 है और y 0 है यह आपका हो गया 3 0 अब एक line थिक line बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर equality का भी sign है थिक line बनाएं यह बना दी यह वाली line है वाली इसकाद यहाँ आई है 0 3 x 0 y 3 तो 0 3 यह हो गया ऐसे x 2 y 3 यह आपका x 2 y 0 यह 2 0 हो गया अब यहाँ से एक line खेज दीजिए यह line दोनों बन गई अब जब यह line बन जाए सब में ऐसे करना है सबसे पहले आपको 0 करके line बनाना है line जब बन जाए तो अब यह देखना है कि solution कहां आ रहा है तो 0 0 इसमें डाली है इसमें 0 0 डाली है यह वाले है 0 0 डालेंगे तो 2 x 0 प्लस 3 x 0 यह क्या है 0 और यह किसके बरापर है less than equal to 6 तो यह तो सही है 0 less than equal to 6 है यह जो 0 0 है यह इस line के हिसाब से इस line के हिसाब से नीचे है तो इसका solution होगा यह मैं भी इसे shade नहीं कर रहा हूँ आपको बस दिखा रहा हूँ कि यहाँ पूरा solution है इसका इदर अब इस पर आईए दूसरे वाले पर 3 x plus 2 y equal to 6 इस line के बारे बात कर रहा हूँ यहाँ पर x और y 0 दीजे 3 x 0 प्रस 2 x 0 यह कितना है 0 अब यह किसके बराबर less than equal to 6 के बराबर देखना है तो 0 less than 0 6 से कम है इसका मतलब इसके लिए solution यह है इसके लिए solution यह है अब आप देखें यह वाली line कहती है कि इसके नीचे है यह line कह रही है इसके नीचे है तो यह portion नहीं लेंगे आप और यह line कहती है यह वाली line कह रही है कि यह इसके नीचे है यह पूरी line लेजे यह line कह रही है इसके नीचे है मतलब यह वाला portion नहीं लेंगे यह जो portion है इसको नहीं लेंगे यह portion है वैं इसको नहीं लेंगे यहां तक हो गया अब कहां तक लेंगे यहां पर आ जाएगे x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 मतलब आप x को positive रखेंगे y को भी positive रखेंगे इसका मतलब केवल यह जो portion है यह इसका solution होगा 2x plus 3y less than equal to 6 x plus 4y less than equal to 4 इसमें x और y निकालना है मतलब पहले line ने बनानी है line ने बनाने के बाद हम इसका solution देखेंगे तो 2x plus 3y यह less than equal to 6 है इसको 0 equal to 6 कर दीजे और दूसरा है x plus y 4y यह less than equal to 4 है इसको equal to 4 कर दीजे x को 0 रखिए y कितना आएगा 6 by 3 2 y को 0 रखिए x कितना आएगा 6 by 2 3 ऐसी x को 0 रखिए y आएगा 4 by 4 1 y को 0 रखिए x आएगा 4 तो आपके 0 2 और 3 0 यह 2 points मिल गए यह 1 point यह 2 point 0 2 और 3 0 तो 0 2 यह हो गया आपका x 0 y 2 0 2 यह हो गया x 3 0 यह आपका 3 0 हो गया यह line बना जीजे thick line बनाएंगे क्योंकि यहाँ पर equality sign भी है thick line बना दीजे यह line बन गई आप पहली फिर उसके बाद अगले पाएंगे 0 1 x 0 y 1 यह 0 1 हो गया यहाँ से सीधे किस से draw करेंगे 4 0 यह 4 0 हो गया यह पॉइंट को मिला दीजे और line बना दीजे straight line बन गई यह line और यह line हो गई अब यह less than equal to 6 है less than equal to 4 है तो आप देखिए x और y को 0 रखिए क्योंकि origin दीखना है किस जगा पे आ रहा है x और y को direct करते रहो x और y को 0 रखेंगे तो 0 less than 4 होता है तो 0 0 0 0 इसका भी solution है 0 0 इसका भी solution set में आता है 0 0 इन दोनों के solution set में आता है मतलब इसका solution set नीचे होगा इसका solution set भी नीचे होगा लेकिन पहले इस line पे आईए इस line से यह कहते है इस line को intersection से यहाँ पर आते है यह line कहती है कि ये solution है पुरा लेकिन ये line कहती है कि ये है solution दोनों का intersection point लेंगे तो ये solution होगा केवल अब इस line और इस line के बारे बात करते हैं ये line कहती है कि पूरा solution है बद ले नीचे वाली line कहती है कि ये इतना solution है तो इसका मतलब इन दोनों का intersection लेंगे तो ये वाला point ले लेगे लगिन दो चीज़े और है x greater than equal to 0, y greater than equal to 0 इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि x negative नहीं हो सकता y negative नहीं हो सकता मतलब केवल first coordinate में आप आएंगे तो केवल हमारा solution set ये वाला तो यहां से आ गया था लाइनों से अब ये x और y axis जो है वो इसको deliberate कर देगी कि आप इधर ना जाए और ना जाए ये solution होगा है जो shaded portion है x minus y less than equal to 1 और x plus 2y is less than equal to 8 और 2x plus y greater than equal to 2 x greater than equal to 0, y greater than equal to 0 तो इसमें 3 line बनाएंगे पहले है x minus y को बराबर एक कर दीजे x plus 2y को बराबर आट कर दीजे equality ले लिजे और सारी inequalities है तो straight line मनानी पड़ेगे आपको जब इसका result हैगा तो तीसरा है 2x plus y greater than equal to 2 इसको equal to 2 कर दीजे अब x 0 रखिए y कितना आएगा minus 1 y 0 रखिए x कितना आएगा 1 पहले इसको बना लेते है 0 minus 1 x 0 है y minus 1 मतलब ये 0 minus 1 ये हो गया x 1 y 0 ये 1 और 0 इन दोनों से लाइन बना दीजे ये पहली लाइन हो गई x minus y equal to 1 फर्स लाइन सेकंड प्राइ x plus 2 y equal to 8 x को 0 रखिए y कितना आएगा 8 by 2 4 y को 0 रखिए x कितना आएगा 8 0 4 x 0 y 4 ये है x 0 y 4 ये आपका ये हो गया 0 4 फिर है 8 0 8 0 ये लाइन बना दीजे सेकंड लाइन हो गई ये ये आप एरो से देख रहे है सेकंड लाइन है थर्ड एन प्राइए 2 x plus 2 2 x plus y equal to 2 x को 0 रखिए y आएगा 2 y को 0 रखिए x आएगा 1 तो 0 2 x 0 2 ये हो गया 0 2 और y हो गया x 1 और y 0 x 1 और y 0 ये दो 1 और 0 इसका भी solution है 1 और 0 इसका भी solution है अब इस लाइन को बना देंगे ये 2 x plus y equal to 2 हो गया अब इन सब में 0 0 रखिए x में 0 y में 0 0 में 0 0 less than equal to ये 1 0 less than 1 है तो इसका मतलब पहली लाइन जो first line मैंने आपको बताए थर्ड लाइन ही होगी पहली लाइन जो है first line जो है 0 is less than equal to 1 तो 0 is less than equal to 1 इसका मतलब 0 इसके solution में आता है पहली लाइन में मतलब solution होगा उपर इसके उपर x में आते है x 0 y 0 0 less than equal to 8 0 is less than equal to 8 इसका जब दूसरी लाइन है 0 0 यहाँ पर है उसके नीचे आता है solution यहाँ पर 2x plus y equal to 2 0 रखे 2 into 0 is 0 plus 0 is greater than equal to 2 तो 0 greater than equal to 2 तो होता नहीं है मतलब यह तीसरी line है यह तीसरी line इस line में जो 0 0 रखा तो यह इस पर solution नहीं आता है मतलब solution इस तरफ नहीं है 0 0 इस line का solution नहीं है वो उपर solution होगा तो इसके लिए उपर वाली वो होगी point अब आपको मैं बताता हूँ कि इसमें करना क्या है तो नहीं सार इन तीनों का intersection लेना है सबसे पहले x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 इसका मतलब हम किवाल पहले quadrant की बात करेंगे तो solution हमारा इस quadrant में आएगा तो पहली चीज़ तो यह है कि अगर मैं इसको इस तरीके से करूँ कर फर्स quadrant में करते हैं तो इसके लिए यह solution होगा इसके लिए फिर यह solution होगा और इसके लिए यह solution होगा अब थोड़ा इसमें देखिए intersection point क्या है intersection यह, यह, यह और यह तो intersection जो होगा तीनों का अगर अलगला color से बनाएंगे तो आप देखेंगे तीनों का intersection जो है that's why जो intersection है वो आपका solution होगा यह धियान रखेंगा यहाँ पर है आपका x plus y is greater than equal to 1 तो सीधा वहीं काम करना है तीनों में यही करना है x plus y is equal to 1 7x plus 9y is less than equal to 63 तो 0 equal to 63 कर दीजए और x is less than 6 y is less than 5 और x is greater than equal to 0 y is greater than equal to 0 तो सबसे पहले x plus y हमें दो line मनानी है यह line हमारे पास है यह line सीधा है x equal to 6 यह line है सीधा y equal to 5 तो इसके लिए यहाँ x को 0 रखिए y आएगा आएगा आपका 1 y को 0 रखिए x आएगा आपका 1 तो 0 1 1 0 यह 0 1 है यह 1 0 है एक line मना दीजए यह line आपकी पहली यह line हो गई फिर x equal to 0 y आएगा 7 9 0 63 y 0 रखिए x आएगा 7 9 0 63 तो 0 7 x 0 7 है यह हो गया और यह हो गया आपका 9 0 यह आपका 9 0 हो गया तो यह line आपका बना दी यह line बना दी x 6 है y 5 है तो x 6 है मतलब y x 6 यह हो गया सीधी line बना दीजए यहां सी y x 6 के parallel यह x equal to 6 हो गया y equal to 5 y 5 pi है सीधी line बनाई है जो parallel हो एक सेक्से के अब x is greater than equal to 0 y is greater than equal to 0 तो सीधी सब मतलब है कि पहले coordinate में solution है हमारा यह positive में है अगर हम इस तरीके से coordinate बनाएंगे तो इसका मतलब solution के वाल यहां पर है x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 अब आते हैं यहां पर अब हम रखते हैं इसमें 0 0 देखते हैं origin इसके नीचे की तरफ है या उपर की तरफ है x 0 y 0 रखेंगे तो 0 plus 0 यह है greater than equal to 1 तो 0 greater than equal to 1 है क्या क्या 0 greater than equal to 1 है नहीं 0 1 से छोटा है तो इसका मतलब यह जो 0 0 है वो इस line के solution में नहीं आता है तो इसका line का solution होगा उपर उपर यह उपर सारा share कर दीजिएगा क्योंकि हम इसका intersection लेने वाले है यह पूरा portion अब आई अगले पर यहां पर x equal to 0 रखेंगे वतलब x equal to 0 y equal to 0 तो 0 0 7 into 0 is 0 9 into 0 is 0 less than equal to 63 तो यह 0 तो less than equal to 63 होता है इसका अब जीरो 0 इसका solution है तो आप इसके नीचे पूरा shade कर दीजिए लेकिन यहां से नीचे नहीं जाएंगे इसका कारण क्या है आपकी यह line कहती है कि सारा solution उपर है तो जब आप यहां से नीचे की तरफ line लाना शुरू करेंगे तो इसके नीचे नहीं जा पाएंगे क्योंकि यह line जो है यह कहती है कि solution नीचे नहीं है तो आप यहां पर आकर रूख जाएंगे यह तो हो गया इसका नीचे यहां यहां portion इसका solution होगा इसका solution उपर होगा अब आईए इस line पर यह वाली यह line कहती है कि solution नीचे यह line से x is less than equal to 6 तो x is less than equal to 6 0 रग दीचे 0 0 रग दीचे तो x less than equal to 6 0 less than 6 होता है तो solution नीचे है 6 के नीचे है तो यह पूरा portion यह पूरा portion लेकिन क्योंकि first quantity में यही portion आएगा लेकिन यह line कहती है कि solution तो इस तरफ है तो आप यह वाला portion नहीं लेंगे यह portion नहीं लेंगे फिर यहाँ पर आईए y less than equal to 5 x और y 0 रखे 0 less than equal to 5 है 0 less than 5 होता है इसका मतलब 0 0 इसके solution में आता है यहाँ इसके उपर इसके नीचे इसके नीचे और इसके left में क्यों यही portion है जो common बनता है यही इसका solution है next है 2x plus 3y is less than equal to 35 y is greater than equal to 3 x is greater than equal to 2 और x is greater than equal to 0 y is greater than equal to 0 यहाँ पर आईए पहले 2x plus 3y बराबर 35 कर दीजे तो x को 0 रखिए y आएगा 35 बड़े 3 तो 3 11 3 11 से 33 होता है 11 point something आएगा अब y को 0 रख दीजे x आएगा आपका 35 by 2 तो यह 7.5 करीब आएगा तो सबसे जाले इन points को ले लेते है x 0 y 35 by 3 तो यह 0 35 by 3 जैसे मने बताया था 11 के उपर करीब आएगा x 35 बड़े 2 17.5 something ले लिजे यहाँ पर और y 0 तो यह हो जाएगा 35 by 2 और 0 तो यह line बना दीजे परहे तो यह line बना दीजे अब इसमें देख लिएजे कि 0 0 कहां आता है बलता है origin कहां आती है यहाँ पर रखेंगे 0 2 इंटो 0 0 प्लस 3 इंटो 0 0 और less than equal to 35 तो 0 less than equal to 35 होता है यहने इसके solution में 0 0 आता है तो यह 0 0 है तो इसका सारा नीचे वारा portion solution रहेगा इसका नीचे वारा portion solution रहेगा अब यह तो एक चीज मिल गए इसके नीचे सारा solution होगा अब y greater than equal to 3 y equal to 3 y equal to 3 आ गया तो y equal to 3 का मतलब यह होता है कि आप y equal to 3 मतलब एक ऐसी line जो y कहां पर है x y y equal to 3 यह हो गया जब भी y equal to 3 होता है इसका मतलब x line x axis के parallel है y से y के 3 से एक ऐसी line मनाई है जो आपकी parallel हो अब y is greater than equal to 3 0 रखिये 0-0 तो यह greater than equal to 3 0 तो greater than equal to 3 नहीं होता है मतलब इस line के नीचे नहीं होगा solution यह 0-0 है ना यहां पर इस line के नीचे solution नहीं है उपर ही उपर है तो इसका उपर-उपर solution होगया यह सारा उपर-उपर होगया अब आईए इस पे यह x greater than equal to 2 पर है तो इसके लिए क्या करेंगे x equal to 2 करिए x equal to 2 है y के parallel एक line बना दीजिए अब 0-0 रखिए x 0 हो जाएगा greater than equal to 2 0 के दूसरे दूसरे बढ़ा होता है नहीं होता इसका मतलब कि यह 0-0 जो है आप इस portion मिलेंगे x z equal to 0 y greater than equal to 0 इसका मतलब यह है कि यहां से और यहां से उपर ही रहेगा अब इन तीनों का common portion ले लीजिए इसके नीचे ये इसके उपर ये और इसको एक काम गड़ता होगा मैं आपको अलग-अलग color से बता देता हूँ आपको clear हो जागा कि कौन सा portion common आने वाला है जिसे इसके उपर है तो यह line होगी यह color होगया अब ज़र मुझे दूसर color आपको यह समझ में आ जागा कि मैं कौन सी चीज मेरी जो है इसके उपर होगया अब इसके लिए solution क्या है यह वाले line के लिए इधर है उपर इउपर होगा क्योंकि नीचे तो जाएंगे नी यह होगया अब यह दूगा होगया इस line के लिए यह वाला solution हुआ इस line के यह वाला solution होगा अब तीसी line पाईए जो तीनो color जहाँ पर आपको दिखाई देंगे common ठीक तीनो common जहाँ दिखाई देंगे वो ही आपको solution होगा बस इतना ध्यान रखेगा अब तीसरा यह है इसके नीचे यह ध्यान रखेगा कि यह आपको इसका खास खास ख्याल रखना है तो यहाँ पर मैं इसको यह solution इसके नीचे यह हो गया तो देखे तीनो जो लाइने आ रही है जहां तीनो मिलेगी यहाँ पर आपको red मिल रहा है और yellow मिल रहा है लेकिन green नहीं मिल रहा कोई और portion देखेज़े यह जो portion है यहाँ पर आपको green मिल रहा है red मिल रहा है लेकिन yellow नहीं मिल रहा यही portion है यह जो portion है यहाँ पर आपको तीनों color मिल रहे है इसलिए यह solution यहाँ पर है कि हमको बताना है show that the solution set of the following linear equation is an empty set empty set का मतब यह है कि जब हम इसको solve करेंगे तो इसको कोई solution नहीं आएगा null set आएगा तो इसके लिए क्या करेंगे सबसे पहले यह जो हमारे पास linear equation से इसकी line बना देते है और फिर इसका solution set देखते है अगर जो दोनों के solution set यह जो चार equation है हमारे पास इन चारों के solution set जो है वो उसमें कुछ common नहीं निकल रहा है intersection उसका null आ रहा है इसका मतलब यह है कि यह empty set है इसका solution जैसे आपका x minus 2y equal to 0 कर दीजे 2x minus y equal to minus 2 कर दीजे अब x को 0 रखेंगे तो y आएगा y 0 आएगा y को 0 रखेंगे तो x भी 0 0 आएगा इसका मतलब एक और point लेना पड़ेगा तो गयों एक और point ले लेते हैं जैसे माल लीजे 1 और 2 ले लेते हैं तो x में 1 रख दीजे x को मैं 1 ले रहा हूँ और y को 2 तो x को 1 रख दीजे तो y कितना आएगा y आजाएगा अपका minus half आजाएगा और अगर y को 0 कर देते हैं तो x 0 आजाएगा y को 2 कर देते हैं y को 2 कर देते हैं y 2 करेंगे तो क्या आएगा x 4 आजाएगा यह मैंने एक random point लिया है यह इसलिए शंका है कि आप कोई भी point ले सकते हैं यह आपके उपर है तो हम क्या करेंगे 0-0 तो हमारे पास point थाई इसके बाद हमारे पास एक point हागया y 2 4 तो यहाँ पर 2 ले लीजिए यहाँ पर 4 ले लीजिए तो एक point यहाँ आएगा इन दोनों से एक line मना दीजिए यह आपकी x-2y equal to 0 आ गई 2x-y equal to 2 में x को 0 रखिए y देखिए क्या आता है x के 0 रखेंगे तो y आपका आएगा 2 y को 0 रखिए x कितना आता है x आपके आएगा y 0 रखेंगा तो x आपका मानस होना जाएगा तो यह y को 0 रखते ही आपका x आगया मानस 1 और x को 0 रखते ही y आगया 2 तो इस point को ले ले लेते है फोले 0,2 लेते है x0,y2 x0,y2 यह आपका हो गया 0,2 और इसी तरीके से अचाहिए यह point क्या था मैं तरहां मार कर देता उसको 2,4 है यह 0,2 हो गया इसके बाद minus 1,0 यह minus 1 और यह minus 1,0 यह वाला point x अगर 0 है तो y2 है x अगर 0 है तो y2 है और y0 है तो x minus 1 है तो यह वाला point हो गया यह point हो गया minus 1,0 अब इससे एक line मना दीजे तो thick line मनाएंगे क्योंकि inequality इसके साथ equality भी है एक thick line नहाँ बन गया अब देखिए अब आब इसमें रखिए 0,0 इसमें 0,0 रखिए तो 0 और 0 x minus 0 minus 2 into 0 is greater than equal to 0 तो 0 greater than equal to 0 0,0 बराबर आ गया इसका मतलब क्या हुआ कि हमको कोई और point लेना पड़ेगा ये थोड़ा सा satisfaction इससे हमें नहीं मिलपाए क्योंकि 0 greater than equal to 0 तो 0,0 satisfy कर रहा है इसको लेकिन अगर आप चाहे तो कोई और point भी डाल सकते है इसमें जस्ट टू चेक एक re-check करने के लिए लेकि क्योंकि यहाँ पर 0 greater than equal to 0 है और 0 equal to 0 होता है तो इसका मतलब यह point जो है इस solution set में आता है लेकिन अगर आप पदा करना चाहें कि नीचे हम करें कि ऊपर करें तो इसमें एक समस्या हो जाती है इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कोई एक point और दे सकते है जैसे माल लीजे आप 1-1 दे दीजे या चलिए इसके उपर अगर हमें देखना है तो आप दे दीजे 2-2 दे दीजे 2-2 दे दीजे तैक्स हो गया 2 minus 2 into 2 यह greater than equal to 0 है 2 minus 4 greater than equal to 0 minus 2 greater than equal to 0 यह तो खलत हो गया इसका मतलब 2-2 solution नहीं है अगर मैं इसको 2-2 यहां लेता हूँ तो यह इस line का solution नहीं है तो solution नीचे की तरफ आएगा यह point इसके solution set में नहीं आता तो नीचे सब आप mark कर दीजे इस तरीके से अभी मैंने यह दूरों नहीं देखे अभी केवल हम इसको ऐसे कर रहे है अब इस पर आजाएए यहाले में क्या है फिर से आप इसमें x0 y0 रखिए तो इंटो 0-y0 is less than equal to minus 2 तो 0 is less than equal to minus 2 क्या 0-2 से छोटा है 0-2 से छोटा है नहीं इसका मतलब यह है कि यह 0-0 है इस line के solution set में नहीं आ रहे तो आप इसको कर दीजे ऊपर यहाँ कुछ commonality मिल रही है लेकिन अब हम इसको देखेंगे x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 इसका मतलब x यहाँ होगा और y यहाँ होगा और इस portion में अगर आप देखे तो इन दुनों के line के बीच में कुछ भी common नहीं है there is no common portion तो इसका मतलब इसका result है वो empty set है null set है same काम यहाँ पर भी करेंगे हम इसमें x plus 2 y less than equal to 3 है ज़रा निकाल लेते हैं इसके point x plus 2 y equal to 3 कर दीजे x को 0 रखिए y आपका आएगा 0 रखते ही आपका y आजाएगा 3 by 2 x को 0 रखेंगे y 3 by 2 आएगा और y को 0 रखेंगे तो x आएगा 3 0 3 by 2 यानिका 1.5 है y तो यह 1.5 आण ले लिजे यह आपका वाने 1.5 आण ले लिजे इस जगा पर x 0 है तो y आपका 3 by 2 यानिका 0 तो एक point यहाँ होगे आपका 0 1.5 तो यह point 1.5 होगे तो इसको लिखेंगे 0 3 by 2 यह वाला point होगे फिर x 3 है तो y 0 है तो x 3 है तो y 0 है यह आपका 3 0 होगे एक line मना दीजे dark line मनाईएगा क्योंकि यह आपर equality sign भी है एक line मना दीजे अगले में आजएगे 3x प्लस 4y greater than equal to 12 तो इसमें क्या करेंगे सेम सेम तरीका अपनाएंगे 3x प्लस 4y को आप कर दीजे 12 x को 0 रखिए y आएगा 12 by 4 यानिकी 3 y को 0 रखिए x आएगा 4 तो 0 3 x 0 y 3 यानिकी यह आपका 0 3 यह point हो गया और 4 0 यह वाला point हो गया 4 0 इसको मैं आगे बढ़ा देता हूँ यह point ऑ 4 0 अब यह line मन गे यह line मन गे देखिएगा हम इसमें रखते हैं 0 0 x इसको 0 0 रखते हैं और फिर inequality लगाएंगे तो x 0 y 0 यानिकी यह पूरा 0 हो जागा 0 is less than equal to 3 0 3 से कम होता है बिल्कुल सही है इसका मतलब solution set में आता है 0 अब यहाँ पर नीचे की तरफ आएगा यानिकी इसका solution नीचे की तरफ आएगा यह 00 यहाँ पर है अब यहाँ पर आएगा 3 x प्लस 4 y इसमें 0 y 0 रखिए 0 और ग्रेट दन इक्वल to 12 यह गलत हो गया इसका मतलब 00 इस line के solution set में नहीं आता है solution set इसके उपर ही उपर होगा नीचे नहीं आएगा उपर ही उपर होगा अब यह आपर देखिए y is greater than equal to 1 है इसका मतलब यह y जो equal to 1 line लखेंगे वो यह है यह वाली y greater than equal to 1 है तो clear देख रहा है जब greater than equal to 1 की बात है तो 00 इसके solution नहीं है तो यह उपर solution होगा इसका उपर solution होगा यहाँ पर और क्योंकि यह line के नीचे solution है तो इसका और इसको common क्या बन गया यह portion बना common यह portion common क्यों लाए है मैंने क्योंकि x greater than equal to 0 y greater than 0 है इसका मतलब यह portion और यह portion में हमारे solution आएंगे तो जब हम इसके उपर जाएंगे इसके उपर जा रहे है और इसके नीचे आ रहे है इसके उपर नहीं जा सकते क्योंकि यह line जो है इसके रेस्टिक्ट कर रही है यह वाला portion हो गया यहाँ पर नीचे solution देंगे लेकिन इसके उपर solution होना चाहिए तो यहाँ पर भी कोई solution नहीं आएगा यह line कहती है कि उपर solution होगा तो इनके बीच में कुछ भी common नहीं है यह जो portion है यही तो common है लेकिन इन तीरों line के बीच में कुछ भी common नहीं है जब common नहीं है इसका मतलब यह है solution जो है वो empty है there is no solution next question जो है find the linear in equations for which the shaded area is this अब shaded area में इसका बना देता हूँ आपके सामने shaded area draw the diagram of the solution set of the linear in equations तो सबसे पहले हम क्या करना है कि हमें diagram दे रखा है अब diagram दिया हुआ आपको तो यह जो portion है यह इसका solution set बताया गया है right इसमें अलग-अलग line के के वो भी दिये हुए कि कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन-कौन प्लस 6y एकवेज़ तो 24 और आपकी यह जो line है निचे वाली तो यह वाली line हो गई और यह वाली जो line है यह भी हो गई तो यह सारी line चार line दियो एक, दो, तीन, चार इसके बीच में यह portion है आपका इसका final linear equation for which the shaded region is the solution तो सबसे पहले हम क्या करते है इस line को देखे 2x plus 3y equal to 6 यहाँ पर आप देखे जो shaded region है और जो origin है वो opposite side में कहने का मतलब यह origin को देखे यह origin और यह shaded portion shaded portion line के उपर है यह origin नीचे है इसका मतलब यह है कि 2x plus 3y is greater than equal to 6 पहले चीज़ यह हो गई अगले वाले पे 4x plus 6y equal to 26 इसमें देखेंगे कि यहाँ पर जो solution है यह यह एक है shaded जो portion है वो इसके नीचे की तरफ है और जो origin है वो भी इसी तरफ है तो यहाँ पर क्या करेंगे इसको less than equal to 24 करेंगे minus 3x plus 2y equal to 3 इसमें इस line में जो shaded portion है वो इस तरफ है किस तरफ है जहाँ पर origin है जहाँ पर origin है वो इस तरफ है तो इसको भी less than equal to 3 कर देंगे अच्छा dotted line में यह सारी थिक लाइन है इसलिए हम equality sign भी लगा रहे हैं अगर dotted line होती तो equality sign नहीं लगाते x minus 2y equal to 2 इसमें जो solution है वो उपर की तरफ है यह shaded portion उपर की तरफ है और जो origin है वो भी उपर की तरफ है इसको मतलब यह भी less than equal to 2 करेंगे इसके रावा जो shaded portion है वो x axis के उपर है तो x greater than equal to 0 y के साथ है y के plus में है x के plus में है तो x भी greater than equal to 0 तो 1, 2, 3, 4, 5 यह इसका solution हो गया से आ तक next वाले में आपके पास जो line दी गई है वो खुछ इस तरीके से है कि एक तो यह line है मैं सब को एक एक करके यह mark कर देता हूँ कि कौन-कौन सी line क्या-क्या कह रही है यह वाली जो line है यह है y equal to 3 यह जो line एक line इसमें आती है मैं अभी बनाऊंगा उसको वो line है आपकी x equal to 3 तो x equal to 3 भी line इसमें दी हुई है एक x equal to 3 तो यहाँ पर 3 है यहाँ पर एक line मानिये इस जगह पे x equal to 3 यह एक line है यह हो गई x equal to 3 यह हो गया अब यह जो line है इन दोनों line को देखिए यह जो नीचे वाली line है यहाँ वाली यह है x plus 5y equal to 4 यह वाली line हो गई अब यह वाली line देखिएगा यह नीचे वाली यह है यह जो line दी भी है क्योंकि दो इन्डों intersect कर रही है इसके साथ x axis के साथ और यह हो गई यह वाली line एक और line है यह वाली यह जो line है यह है 6x plus 2y equal to 8 तो x plus 5y equal to 4 हो गया 6x plus 2y equal to 8 हो गया और एक और line आ रही एक हो गई दो हो गई यह एक और line यहाँ पर है एक और line यहाँ पर है यह वाली जो line है यह वाली जो green green से दिख रही है न यह है यह है x plus 5y equal to 4 और जो दूसी line इसके नीचे है यह वाली line है आपकी यह x plus y equal to 4 और जो shaded portion है उसमें यह वाला है यह shaded portion है अब एक एक करके देखते है सबसे पहले देखिए x plus y equal to 4 यहाँ पर यह नीचे 00 है और यह नीचे की तरफ है 00 देखिए 00 कहा है 00 नीचे की तरफ है solution भी इसके नीचे की तरफ है इसका मतलब less than equal to कर दीजे सीधा इसको फिर y y के नीचे y जो उपर y equal to 3 उसके नीचे solution है 00 भी नीचे है तो इसको भी less than equal to कर दीजे फिर आईए x पे x के left में है और 0 भी यहाँ पर है तो x less than equal to 3 हो गया फिर x plus y equal to 4 यह वाली line देखिए इसमें क्या है कि यह line के उपर solution है और नीचे 0 है तो यह greater than equal to हो गया x plus 5y equal to 4 अब आईए है 6x plus 2y equal to 8 पे यहाँ पर क्या है इस जगा पे क्यूंकि x plus यह 6 x plus 2y equal to 8 है solution उपर की तरफ है solution उपर की तरफ है 0 opposite side है solution यहाँ है तो इसको आप क्या करेंगे 6x plus 2y is greater than equal to 8 opposite side है तो greater than equal to एक side है तो less than equal to तो यह x अपका solution होगा x plus y less than equal to 4 y less than equal to x less than equal to x plus 5 greater than equal to 4 6 plus 2y greater than equal to 8 x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 because यहाँ पर देखिए x axis ही है y axis है solution x और y के उपर है तो x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 इस question में हमें बताना है कि जो linear equation बनेगी यह एक unbounded set है unbounded यानि कि अगर हम ऐसे हमारे पास कुछ इस तरीके से line आ रहे है तो यह bounded हो गया लेकिन अगर solution कुछ यह यह वाला motion आ रहा है तो यह कहां तक जाएगा कुछ पता ही नहीं है यह unbounded होता है तो सवाल है x plus y greater than equal to 9 यहां रखेगा x plus y greater than equal to 9 तो सबसे परें दोनों line बना लेते हैं x plus y equal to 9 कर देते हैं और 3x plus y greater than equal to को हम equal कर देंगे 12 से x को 0 रखेंगे तो y आएगा आपका 9 y को 0 रखेंगे तो x भी आएगा 9 यहां y को 0 रखेंगे y को 0 रखेंगे तो x आएगा 0,3,4 और x को 0 रखेंगे तो y आएगा 12 तो पहले हम यह line बनाते हैं x plus y equal to 9 0,9 कहां पर है? यहां पर है यह आपका 0,9 हो गया यह क्या हो गया? 0,9 हो गया अब 9,0 यह 9,0 हो गया एक line बना दीजिए थिक line यह फ़ली line हो गई दूसरे पाईए 4,0 यह आपका हो गया x यह हो गया 4,0 4,0 और यह 0,12 यह 0,12 हो गया line बना दीजिए अब सीधा 0,0 डालके देखें 0 plus 0 0 plus 0 क्या greater than equal to 9 है? 0,9 से बढ़ा होता नहीं इसका मतलब solution क्या हैगा? उपर portion उपर अब यहाँ पर 0,0 डालके देखें 0 plus 0 3 into 0 plus 0 0 greater than equal to 12 यह भी नहीं होता है 0 greater than 12 नहीं होता है इसका मतलब इसके भी उपर solution है अब इसका common अगर निकाला जाए मैं इसको जरा इस तरी की जबना को मैं आपको दिखाना यह चाहरा हूँ कि जो common portion है वो कैसे आएगा? और अब हम इसका दूसरा कला ले ले लेते हैं यह इसके लिए solution है तो पहले तो आपको वो दिखना है जा लाल और हरा दोनों दिख रहा है लेकिने एक चीज़ ध्यान रखनी है x greater than equal to 0 है y greater than equal to 0 है इसका मतलब कि इस परीधी में आप देखेंगे यहां से यहां तक और यहां से यहां तक इसके उपर इसके उपर और इसके उपर तो यहाला portion आ गया यहां से लेकर यह common देखेंगे यहां red है यह green नहीं है यह और यह यह portion हो गया लेकिन यह जो हरी line है में कहां तक ले जा सकता हो infinite तक red line भी infinite तक जा सकती है इसका मतलब यह unmounded है यही आपको प्रूब करना था Solve the following system of in equations graphically अब same जीज़ करेंगे इसमें भी 2x plus y आपका है greater than equal to 8 इसी तरीके से है x plus 2y greater than equal to 8 ऐसे है आपका x plus y less than equal to 8 x को 0 रखेंगे y आएगा आपका 8 equal कर देते हैं अब इसको equality sign लगा दीजे आप फिर Solve करेंगे x 0 y 8 y 0 x कितना होगा y 0 करेंगे तो x i का 8 बटे 2 हो जाने की 4 0 8 और 4 0 0 8 x 0 y 8 तो 0 8 यह 0 8 हो गया और 4 0 यह आपकी हो गया 4 0 यह पहली लाइन बन गई आपकी यह 2x plus y equal to 8 की पहली लाइन बन गई x plus 2y greater than equal to 8 equal कर दीजे x 0 करें y आपका आएगा 4 y 0 करें x आएगा आपका 8 0 4 0 4 आपका हो गया यह 6 0 6 0 यह हो गया line मना दीजे यह एक line बन गई पिर तीसले पहली है x plus y is equal to x plus y equal to 6 है x 0 तो y 6 y 0 तो x 6 यह आपका 0 6 हो गया यह point और यह यह point आपका 6 0 6 0 तो 8 यह x यह 8 है यह हो गया यह वाला था 8 0 यह 6 0 है तो हम यह line बना देगी तीन line बन गई आपकी अब आईए इसके origin पे origin की value डालनी है देखना है कि origin नीचे आती है कि उपर आती है line के line के नीचे अगर origin आ रही है नीचे आ रही है तो यह portion करेंगे shade इसके उपर आ रही है तो उपर वाला portion shade करेंगे तो देखें कि 0 प्लस 0 तो 0 ही हो गए 0 greater than equal to 8 आ रहा है इसमें 0 greater than equal to 8 आ रहा है इसमें भी और इसमें 0 greater than equal to 6 आ रहा है 0, 8 से बड़ा होता है जी हाँ, बड़ा होता है तो 2x, अच्छा 2x प्रस y greater than equal to 8 यानि कि ये जो आपके लाइन है, इसके उपर सब portion रहेगा मैं भी बनाऊंगा इसको x प्रस 2y यानि कि यहाँ 0 रखा, 0 greater than equal to 8 तो इसमें भी उपर वाला portion रहेगा x प्रस 2y वाले में भी x प्रस 2y वाले में भी 2x प्रस y वाले में भी, दोरों में उपर रहेगा x प्रस y less than equal to 6 ये जो है 0 0 यहाँ रखेंगे तो 0 less than equal to 6 तो नहीं होता है तो इसके नीचे आएगा, ये वाली जो लाइन है ये वाली, इसके नीचे आएगा तो मैं अभी इसको बनाता हूँ इसके नीचे पहले में जो आया हमारा वो ये था कि फर्स वाली कंडिशन थी 0 is greater than equal to 8 and 0 is greater than equal to 8 और 0 is less than equal to 6 0 is less than equal to 6 आया x प्रस y less than equal to 6 में तो x प्रस y less than equal to 6 इसका जो solution होगा नीचे की तरफ होगा आपको केवल वो portion देखना है जा आप तीनो color दिखाए देगे आपको मैं इसका color change कर देता हूँ एक तो line यह हो गई एक portion यह हो गया अब हम देते हैं दूसरा portion इसके उपर रहेगा इसके तो उपर रहेगा यह हो गया अब तीसरी line हम देखते हैं इसका एक और color ले लेंगे वो यह हो गया इसके भी उपर रहेगा अब तीनो color कहा आ रहे हैं green, red और blue इस portion में आ रहे है यह वाला यह है आपका solution तो आगे के question बिल्कुल सेम इसी तरीके से है सारे के सारे तो आप line बना लेंगे यह आपका solution है line बना लेंगे मैं आपको portion बता देता हूँ इसमें है x और y दोनों को 0 रखिए x और y 0 रखेंगे तो यह less than equal to 840 आ रहा है इसका मतलब क्या है यह 0 इससे कम है फिर दूसरे वाले में क्या आ रहा है आपका 3x प्लस 6y अगर 0 रखेंगे 0 0 तो आपका यह 0 less than equal to 300 आ रहा है उसके बाद आपका तीसरा जो है 0 plus 0 इस less than 480 तो 0 less than 480 आ रहा है फिर final portion है x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 तो इसके नीचे इसके भी नीचे और इस line के भी नीचे है ठीक और x greater than equal to 0 y greater than equal to 0 यह यह x axis और y axis के उपर रहेंगे तो यह जब portion है यह आपका solution रहे जा next वाले में भी आप line बना लेंगे line यह बन जाएगे यह हम काफी questions ऐसे कर चुके है line बना लेंगे और यहाँ पर आपका 0 less than equal to 40 0 greater than equal to 30 0 greater than equal to 60 और x greater than equal to y greater than equal to 0 0 less than 40 यह यह line है जिसके portion नीचे बनेगा तो 0 less than 40 यह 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 x plus 2y less than equal to 40 यह वाली जो line है यह इसके नीचे बनेगा ऐसे 0 greater than 30 यहने की 3x plus y equal to 30 यह वाली जो line है इसके उपर बनेगा और 4x plus 3y इसके बनेगा greater than equal to 60 इसके बनेगा तो यह जो boundary है क्योंकि x greater than equal to 0 है y greater than equal to 0 है यहने की x और y axis के उपर तो यह जो portion आ रहा है आपका यह इसका bonding region है इसमें भी ऐसे करेंगे यह line है बना लेंगे आप x 0 रखेंगे y 0 रखेंगे और उसके बाद y 0 रखेंगे x को 0 रखेंगे y की value निकालेंगे y की value रखेंगे x की 0 value निकालेंगे और इसके बाद बोनों को join करके line है बना लेंगे यह line है आपके सामने है इस तरफ इसे बनेंगे इसके बाद यह है 0 greater than equal to 10 यह है 0 greater than equal to 12 यह है 0 greater than equal to 12 और यह x greater than 0 y greater than 0 तो इसमें unbounded आने वाला है तो 0 greater than equal to 0 5x plus y यह 5x plus y जो यह line है यह walic इसके उपर बनेगा फिर 2x plus 3y equal to 12 यह 2x plus 3y equal to 12 है इसके उपर बनेगा और x plus 4y greater than equal to 12 यह वाली जो line है तीसरी line है इसके भी उपर बनेगा x और y axis इसके उपर रहेगा यह सारा unbounded region है यह unbounded region है जो आप देख पा रहे हैं यह है